Hello dear children, good morning. How are you all? Are you okay? Very good. तो आओ प्यारे बच्चों, आज हम पाठ तीन के व्याकरण पाठ को समझने की कोशिश करते हैं। जब तक हमें व्याकरण की समझ नहीं आती, तब तक जो है हमें आगे जो अभ्यास दिया गया है हमें उसे नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हमें जो है व्याकरण में क्या दिया गया है, किसके बारे में है, उसको समझना होता है, उसको अच्छी तरह से याद करना होता है। उसी के बाद जो बाकी रिक्त स्थान, प्रश्न उत्तर जो भी दिए गए होते हैं उन्हें करना होता है। तो आओ शुरू करें। ये जो मैं आपको समझा रहा हूँ ये सिर्फ समझने के लिए है। आप इसे ध्यान से समझेंगे और उसके बाद ही हम अभ्यास करेंगे। ये जो मैं समझा रहा हूँ आपको, ये आपकी पुस्तक में नहीं है। अस्मद और युष्मद शब्द दिया है, बाकी चीज़ें आपकी पुस्तक में नहीं है, लेकिन मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए और आगे का अभ्यास, आगे का व्याकरण भाग जो उसे करने में आप स्वयं सक्षम हो। तो आओ शुरू करें। सबसे पहले हमारा ओम परमात्मा का नाम लेते हैं। पाठ तीन व्याकरण। व्याकरण पार्ट पार्ट है हमारा, व्याकरण भाग है। तो सबसे पहले हमें, हम बोलते हैं ना, वे पढ़ रहा है, वे लिख रहा है, वह हंस रहा है, ठीक है। है है कि संस्कृत क्या होती है? तो सबसे पहले आपको है कि संस्कृत आनी चाहिए, ये होती है है, ठीक है। अस धातु है, अस धातु है के अर्थ में प्रयोग होती है और तीनों वचनों में चलती है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ठीक है। एक हंस रहा है, दो हंस रहे हैं और बहुत सारे हंस रहे हैं। तो एक हंस रहा है तो होता है अस्ति, दो हंस रहे हैं तो होता है स्त, बहुत सारे हंस रहे हैं तो संति, बहुत सारे बहुवचन का वाक्य है तो संति लगेगा, द्विवचन दो लोग है, दो चीज़ें हैं तो स्त लगेगा, और अस्ति एक के लिए होता है, ठीक है। उसी प्रकार तुम हंस रहे हो तो तुम के साथ असी लगता है, तुम दो हंस रहे हो स्थ, तुम सब पढ़ रहे हो स्थ, मैं हंस रहा हूँ अपने लिए अस्मि, अहम अस्मि, हम दो हंस रहे हैं स्व, हम सब हंस रहे हैं स्म। ये अस धातु जो है वो दी गई है, है इसकी हिंदी होती है, ठीक है। और सह तौ ते तत्शब्द पढ़ा आपने, वे वे दो, वह वह वे दो, वे सब। उसके बाद अस्मद और युष्मद शब्द आपकी पुस्तक में दिया है।
तो अस्मद की हिंदी होती है मैं, युष्मद की होती है तुम, ठीक है, और सह की होती है वह। सह तौ ते, वह वह दो वे सब, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो चाहे नपुंसकलिंग की चीज़ हो, उसके साथ प्रथम पुरुष का प्रयोग होता है। तो ये प्रथम पुरुष है हमारा, अस्ति स्त संति, ठीक है। उसके बाद आता है युष्मद, त्वम युवाम यूयम, त्वम के साथ असि स्थ स्थ का प्रयोग होता है। उसके बाद आता है अहम अवाम वयम, आप पढ़ेंगे पुस्तक में अस्म शब्द दिया, अहम अवाम वयम, अहम मैं, अवाम हम दो, वयम हम सब, वो अस्मद शब्द होता है मैं के अर्थ में। मैं के अर्थ में जो होता है उसमें अस्मि स्व स्म, मैं हंस रहा हूँ अहम हसामी, ठीक है, मैं हूँ अहम अस्मि, हम दो हैं, हम दो को क्या बोलते हैं, अहम आवाम, आवाम स्व हम सब हैं, वयम स्म, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अस धातु की हिंदी है, है ये पता होनी चाहिए। फिर किस प्रकार से अस धातु का एक वचन है, किस प्रकार से द्विवचन है, किस प्रकार से बहुवचन है। आपको आता है एक वचन से आप बहुवचन में परिवर्तन करो तो आप आसानी से कर ले, अस्ति से संति, ठीक है। और असी ये त्वम के साथ प्रयोग होता है, त्वम युवाम यूयम, तुम तुम दो तुम सब। और अहम आवाम वयम के साथ अस्मि स्व स्म, ठीक है। जैसे मैंने उदाहरण दिया है नीचे, सह, सह की हिंदी है वे, सह की हिंदी होती है वह, तौ की वे दो, ते की वे सब। तो अब वे है, इसकी संस्कृत बनाओ आप, वह है, तो वह की हिंदी हुई सह, है अस्ति। उसके बाद है वे दो हैं, तौ स्त, वे सब हैं, ते संति। लग रही है समझ? सह के साथ अस्ति, तौ के साथ देखो द्विवचन है तौ दो है तो स्त, ते बहुवचन है वे सब है तो संति, ठीक है। उसके बाद है ऊपर हो गया ये, उसके बाद आता है मध्यम पुरुष। मध्यम पुरुष है हमारा त्वम युवाम यूयम, त्वम के साथ असि, युवाम के साथ स्थ, यूयम के साथ स्थ, ठीक है। तुम हो त्वम असि, तुम दो हो तो युवाम स्थ, तुम सब हो यूयम स्थ। उसके बाद आता है अहम आवाम वयम, मैं हम दो हम सब, तो मैं के साथ अस्मि, मैं हूँ अहम अस्मि, हम दो हैं अवाम स्व, हम सब हैं वयम स्म, ठीक है। ये जो है इसके साथ जुड़ता है। उसके बाद उदाहरण के लिए वाक्य बना दिए मैंने, सह अस्ति वह है, इसको बहुवचन में प्रयोग करो अपने आप, सह अस्ति बहुवचन में, तो सह का बहुवचन क्या है, सह का बहुवचन है ते, तो आगे लिख दो ते। अस्ति का बहुवचन क्या है, अस्ति का बहुवचन है संति, तो संति लिख दो ते संति। उसके बाद है अहम अस्मि, अहम कहाँ है, ये है मैं, मैं के साथ क्या लगेगा अस्मि, अस्मि। अहम, अहम का बहुवचन क्या है, अहम का बहुवचन है वयम, वेरी गुड, वयम, वयम लिख दो।
उसके बाद अस्मि का बहुवचन क्या है? स्म। स्म है तो स्म लिख दो। मैं हूँ, हम सब हैं। त्वम त्वम का बहुवचन क्या है? त्वम का बहुवचन है यूयम यूयम लिख दो। त्वम के साथ लगा है असी असी का बहुवचन क्या है? असी का बहुवचन है स्थ तो स्थ लिख दो। ये जो था, उदाहरण दिए थे मैंने यहाँ पे, ये वचन परिवर्तन हुए, ठीक है? एक वचन से मैं ऐसी चीज़ें उसको बहुवचन में परिवर्तन किया आपने, एक वचन से बहुवचन बनाया। तो इस प्रकार से एक वचन से बहुवचन में आगे अभ्यास में, व्याकरण भाग में हमें आएगा तो हम स्वयं करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले आप, आपको अस धातु याद होनी चाहिए। फिर उसके बाद पुस्तक पे आपकी युष्मद अस्मद शब्द दिया है, उसको अच्छी तरह से याद करना है, लिखना नहीं है, उसको याद ही करना है, पुस्तक पे दिया गया है, ठीक है। उसको देखना है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, उसका सब पूरा याद करना है। अस्मद होता है मैं, युष्मद होता है तुम, ठीक है, सह होता है वे, तत् शब्द याद कर लिया आपने, ठीक है। उसके बाद है के बहुवचन, है है जो है अस धातु लट लकार में है, हैं, हैं, ठीक है। फिर हो, तुम दो हो, तुम सब हो, मैं हूँ, तुम दो हैं, तुम सब दो हैं, हम दो हैं और हम सब हैं, ठीक है। ये याद करना है आपने अच्छी तरह से, ये आपको समझ आ जाएगा अच्छी तरह से। उसी के बाद हम आगे का अभ्यास जो वो करने में सक्षम होंगे और अच्छी तरह से कर पाएंगे। तो मुझे पूर्ण विश्वास है आप इसे अच्छी तरह से समझेंगे, एक वचन से कैसे बहुवचन में चीज़ें बनती हैं, कैसे बनाए जाते हैं वाक्य, उसको समझेंगे ध्यान से, उसके बाद ही आगे हम जो है करेंगे, ठीक है। तो भवतां दिवस मंगलमयमस्तु। धन्यवादः।